भक्तो हर महीने में दो बार चतुर्थी पढ़ती है एक बार पूरिमा के बाद और दूसरी अमावस्या के बाद दूनों चतुर्थी का नाम अलग-अलग है। अक्तूबर मा में तेरा तारी को संकस्टी चतुर्थी पढ़ रही है। अक्तूबर दो हजार बाईस दिन ब्रस्पतिवार को है। इस दिन चंद्रोदै का समय रात्री आट बच के 28 मिनट पर चतुर्थी तिती का प्रारम 13 अक्तूबर को सुबा एक बच के 69 मिनट से और इसकी समापती 14 अक्तूबर को सुबा 3 बच के 8 मिनट पर। महात्यो संकस्टी चतूर्ती का व्रत सुर्योदै से प्रारम होता है और सुर्यास के बाद चंद्रदर्शन से समापत हो जाता है। इस समय विग्नहरता भगवान गड़ेश की उपासना करने से घर के सभी नकारात्मक प्रभावनस्ट हो जाते हैं और सकारात्मक उर्जा का संचार होता है घर की सूख और समरिथी में व्रिथी होती है। संकस्टी वृत का पालन करने से घर में आने वाली बाधाय दूर हो जाती और ग्रह कले से मुक्ति मिलती है साथी संतान प्राप्ती के लिए भी या वृत उत्तम है संकस्टी चतुर्ती पूजा की विदी आज के दिन सुबा उठकर इसनान करने के बाद व्रत का संकल्प लेना चाहिए गडिश भगवान की पूरी विदी विधान से पूजा अर्चना करे उन्हें तिल गुर लड़ू दूरुवा चंदन मोदक अर्पिप करे ओम गंगरपते मंत्र का जाप गडिश इस्तुती गडिश चालिसा और सकट चौत वृत की कथा पढ़नी चाहिए पूजा खतम होने के बाद गडिश जी की आर्थी जरूर पड़े रात में चान निकलने से पहले गडिश भगवान की फिर से पूजा करे चंदरोदे के बाद दुग्द से चंदरदे को अर्ध दे कर पूजन करे और फिर फलाहार ग्रहड करे संकस्टी चतुर्ती के दिन भगवान गडिश का व्रत करने से व्यक्ति की हर मनुकामना पूरी ह संकस्टी चतुर्ती की पौरोडिक कता एक समय की बात है शीव और सक्ती नदी के किनारे बैठे हुए थे कुछ बाद माता पार्वती को चौपड खेलने का मन हुआ उन्होंने सीव जी से कहा तो वो भी तयार हो गए लेकिन समस्या या थी कि वहाँ कोई तीसरा व्यक्ती नही कर सके माता पार्वती ने अपनी सक्ती से एक बालक की मूर्थी बनाई और उसमें परान प्रतिस्ठा कर दी फिर उन्होंने कहा कि तुम इस चौपड के नदी को हार और जीत का फैसला करना या हूने के बाद माता पार्वती और सेर्जी ने खेल प्रारम किया कई बार चौपड का खेल हुआ जिसमें माता पार्वती ने भगवान सीव को हरा दिया माता पार्वती ने उस बालक से खेल कर निर्ने जाना चाहा तो उसने भगवान सीव को विजई बता दिया इससे माता पार्वती नराज हो गई उन्होंने गुसे में बालक को स्राब दे दिया जिससे लड़का लंगड़ा हो गया लड़की ने छमायाशना की तो माता पारवती ने कहा कि यहां स्राब वापस नहीं हो सकता इससे मुक्ती का एक उपाईया है कि तुम संकस्टी के दिन यहां आने वाली कन्याओ से व्रत का विधान पूछो और विधी पूर्वक संकस्टी चतुर्ती का व्रत करना संकस्टी चतुर्थी पर कन्याओं से बालक ने व्रत की विधी जानली और नियम पूर्वक व्रत किया गड़ेश जी ने प्रसन होकर उसे वर्दान मांगने के लिए कहा तब बालक ने माता पारवती और भगवान सीव के पास जाने की इच्छा वेक्त की तो गड़ेश जी न